दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप देखेंगे कि किस प्रकार से csc se pan card बनाते हैं। और साथ ही दोस्तों, इस वीडियो को देखने के बाद आपको कोई भी वीडियो सर्च करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी अगर आप इस वीडियो को बिना स्किप किए पूरा देख लेते हैं फिर। तो चलिए सीधा टॉपिक पे चलते हैं और इसका एक एक निचोड़ के साथ हम देखेंगे कि किस प्रकार से हमें बिल्कुल बारीकी से pan card apply करनी है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों, आपको डिजिटल सेवा पोर्टल ओपन करना है और यहाँ पे आप देख पा रहे हैं सर्च बार का जो लिंक दिया गया है, इस पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको लिख देना है पैन। इस प्रकार से आप लिखेंगे पैन। इसके बाद यहाँ पे देख पा रहे हैं pan card e K Y C services, इस पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों यहाँ पे आप क्लिक करेंगे एक नया टैब उभर के आएगा। अब यहाँ से बोला जा रहा है वीएलई यूजर को लॉगिन करने के लिए, तो नॉर्मली आप क्या कर दें, क्लिक here पे क्लिक कर दें। इसके बाद आप लॉगिन हो जाएंगे। अब दोस्तों यहाँ पे कुछ इस प्रकार का इंटरफेस उभर के आएगा। U T I I T S L का ऑफिशियल ये वेबसाइट है जहाँ से आप नॉर्मली pan card apply करते हैं। अब यहाँ से आप देख पा रहे हैं अप्लाई न्यू सर्विसेज दिया गया है। इस पे जैसे ही कर्सर आप ले जाएंगे तो पैन एप्लीकेशन में आप देख पा रहे हैं application for new PAN 49A form, इस पे आपको नॉर्मली क्लिक कर देना है। अगर आप नया pan card बना रहे हैं फिर आपको इस पर क्लिक करना है। तो चलिए हम इस पर क्लिक करते हैं। इसके बाद दोस्तों फॉर्म 49A जो कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, कुछ इस प्रकार का फॉर्म आपके सामने उभर के आएगा। अब दोस्तों यहाँ पे आप देख पा रहे हैं दो ऑप्शन आपको दिया गया है। पहला जो ऑप्शन है वो है फिजिकल मोड और दूसरा जो ऑप्शन है वो है digital mode. तो दोस्तों फिजिकल मोड अगर आप सेलेक्ट करते हैं तो यहाँ पे आपको जो भी डॉक्यूमेंट के साथ आप यहाँ पे pan card apply करेंगे वो डॉक्यूमेंट आपको यहाँ पे अपलोड भी करना पड़ेगा। और साथ ही जो digital mode है इस पे अगर आप क्लिक करते हैं तो यहाँ से जो है आपके आधार से मोबाइल लिंक भी रहना चाहिए। इसके बाद ही आप digital mode सेलेक्ट करें। यहाँ पे दोस्तों अगर आप digital mode सेलेक्ट करते हैं तो यहाँ पे आपको कोई भी डॉक्यूमेंट यहाँ पे अपलोड करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। तो चूंकि दोस्तों हमें फिजिकल मोड ही बनाना है, क्योंकि digital mode में क्या होता है कि pan card पे सिग्नेचर किया हुआ नहीं आता है, तो नॉर्मली हम फिजिकल मोड सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद यहाँ से ओके कर देना है। अब दोस्तों यहाँ पे बोला जा रहा है स्टेटस ऑफ the applicant, तो यहाँ पे क्लिक करके नॉर्मली आप इंडिविजुअल सेलेक्ट कर ले। अगर दोस्तों आप कोई कंपनी या फिर कोई गवर्नमेंट सेक्टर से आप बनाना चाहते हैं तो यहाँ पे वो सारे ऑप्शन दिए गए हैं, लेकिन नॉर्मली जो लोग बनाते हैं वो इंडिविजुअल करके ही बनाते हैं। तो चलिए हम इंडिविजुअल पे क्लिक करते हैं। इसके बाद दोस्तों बोला जा रहा है whether you are from defence, क्या आप डिफेंस से हैं? अगर हैं तो यहाँ पे यस करें, अन्यथा यहाँ से नो पे क्लिक कर देना है। इसके बाद स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं pan card का मोड बोला जा रहा है सेलेक्ट करने को। तो यहाँ पे दोस्तों चूंकि हमने फिजिकल सेलेक्ट किया था तो यहाँ पे बहुत physical pan card and e PAN पे सिलेक्ट करेंगे। इससे क्या होगा दोस्तों कि आपके घर पे भी pan card आएगा और साथ ही तीन दिन में आपके ईमेल पे भी pan card बना करके भेज दिया जाता है। तो चलिए हम यहाँ से इसको क्लिक करेंगे। इसके बाद नॉर्मली सबमिट पे क्लिक कर देंगे। अब दोस्तों यहाँ पे आपको एक रेफरेंस नंबर दे दिया गया है, इसे आपको सिलेक्ट करके यहाँ से और कॉपी कर लेना है और इसे संभाल के रख लेना है। इसके बाद इसे ओके करेंगे। अब दोस्तों यहाँ स्क्रॉल करेंगे तो आप देख पा रहे हैं पर्सनल डिटेल्स पूछा जा रहा है।
तो यहाँ पे सबसे पहले बोला जा रहा है अप्लीकेंट का नाम डालें, तो यहाँ पे उसका टाइटल सेलेक्ट करेंगे, क्या वो लेडीज़ हैं या फिर जेंट्स। अगर लेडीज़ का बना रहा है तो यहाँ से श्रीमती सेलेक्ट करेंगे। अगर कोई कुमारी यानी कि लड़की है तो आपको कुमारी सेलेक्ट करना है। और अगर मान लीजिए किसी लड़के का यानी कि जेंट्स का अगर आप बना रहे हैं तो नॉर्मली आप श्री पे क्लिक कर देंगे, ठीक है। तो चलिए हम जैसे लेडीज़ का हम बना रहे हैं तो क्या करेंगे, श्रीमती पे क्लिक करेंगे। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे लास्ट नेम, यहाँ पे आप लोग गलती करते हैं, देख लीजिए यहाँ पे लिखा हुआ है लास्ट नेम और सर नेम। तो दोस्तों अगर मान लीजिए किसी के आधार कार्ड में राम कुमार या फिर मान लीजिए किसी का नाम कंचन कुमारी है तो यहाँ पे आपको क्या करना है, लास्ट नेम वाले सेक्शन में कुमारी लिखना है। इसके बाद फर्स्ट नेम वाले सेक्शन में आपको कंचन लिख देना है, ठीक है। अगर मान लीजिए किन्हीं का नाम कंचन कुमारी सिन्हा है तो यहाँ पे इस प्रकार से लिखना है। लास्ट नेम वाले में आप सिन्हा डाल देंगे। इसके बाद फर्स्ट नेम वाले सेक्शन में यहाँ पे कंचन लिखेंगे और साथ ही मिडिल नेम वाले सेक्शन में आपको कुमारी लिख देना है। तो कुछ इस प्रकार से आपको अप्लीकेंट का नाम लिखना है। और अगर मान लीजिए बहुत सारे लोगों का क्या होता है कि आधार कार्ड में सिंगल नाम ही होता है, जैसे राजू तो सिर्फ राजू ही रहता है, संगीता तो सिर्फ संगीता ही रहता है। तो इस टर्म में आप क्या करें, यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ लास्ट नेम वाले सेक्शन में आप नाम लिख दें। अगर किसी का नाम संगीता है तो यहाँ पे आप नॉर्मली संगीता लिख के छोड़ सकते हैं, ठीक है। इसके बाद इसे हम स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं बोला जा रहा है have you been known by any other name, यानी कि क्या आपका कोई और नाम है। अगर है तो यहाँ से क्लिक करके यस करेंगे और अगर नहीं है तो यहाँ पे नो पे क्लिक कर देना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे जेंडर सेलेक्ट कर लेना है कि आप मेल का बना रहे हैं या फिर फीमेल का। इसके अलावा दोस्तों यहाँ से डेट ऑफ बर्थ आपको डालना है। और दोस्तों यहाँ पे आप खास करके ध्यान रखेंगे, जो भी डेट ऑफ बर्थ आप यहाँ पे डालेंगे वो आपके आधार कार्ड के अकॉर्डिंग होना चाहिए। अगर मान लीजिए उनके आधार कार्ड में एक एक दो हज़ार उन्नीस है और आप यहाँ पे डाल देते हैं दो एक दो हज़ार उन्नीस, तो आपका पैसा भी यहाँ पे डिडक्ट हो जाएगा और आपका pan card भी नहीं बनेगा। तो प्लीज़ इस बात को आपको खास ध्यान रखना है कि pan card का अब जो नियम लागू हुआ है, अब आप normally date of birth Aadhaar card के अकॉर्डिंग ही यहाँ पे डाल सकते हैं। तो प्लीज़ इस बात को आपको खास करके ध्यान रखना है, यहाँ पे आप date of birth Aadhaar card से ही डालें। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे बोला जा रहा है एड्रेस फॉर कम्युनिकेशन, तो यहाँ पे क्लिक करके दोस्तों अगर आप ऑफिस का एड्रेस देना चाहते हैं तो नॉर्मली ऑफिस सेलेक्ट करेंगे। और अगर आप रेसिडेंशियल सिर्फ एड्रेस देना चाहते हैं, यानी कि जहाँ पे आपका घर है अगर उसका एड्रेस आप देना चाहते हैं तो नॉर्मली आप रेसिडेंशियल सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद दोस्तों रेसिडेंट का स्टेट यहाँ से आपको सिलेक्ट कर लेनी है। अब दोस्तों स्क्रॉल करेंगे, अब यहाँ पे देख पा रहे हैं ऑफिस स्टेट पूछा जा रहा है। तो दोस्तों अगर मान लीजिए आपका घर कहीं और है और आप कहीं और काम करते हैं तो वहाँ पे अगर आप ऑफिस पे pan card मंगाना चाहते हैं तो नॉर्मली आप ऑफिस स्टेट यहाँ पे बिहार या फिर जो भी आपका स्टेट है ऑफिस का वो स्टेट आप चूज कर सकते हैं यहाँ से, ठीक है। लेकिन हम यहाँ पे ऑफिस स्टेट नहीं डालने वाले हैं क्योंकि यहाँ पे जो अप्लीकेंट है उनका अस्थायी निवास सिर्फ एक जगह ही है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे इसे खाली छोड़ देंगे। इसके बाद दोस्तों इसे आप स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे देख पा रहे हैं रिप्रेजेंटेटिव स्टेट पूछा जा रहा है। तो दोस्तों आपको यहाँ पे उस केस में सिलेक्ट करना है, जैसे मान लीजिए अगर किन्हीं का pan card 18 साल से कम उम्र में अगर आप बना रहे हैं तो वहाँ पे कोई गार्जियन के रूप में एक आदमी को यहाँ पे खरा उतरना पड़ता है, तो उनका जो भी स्टेट होगा वो स्टेट आप यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे। लेकिन दोस्तों यहाँ पे हम माइनर pan card नहीं बना रहे हैं तो इसे हम खाली छोड़ेंगे। इसके बाद बोला जा रहा है अप्लीकेंट का आधार नंबर यहाँ पे डाले, तो यहाँ पे आपको आधार नंबर डाल लेना है अप्लीकेंट का। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे बोला जा रहा है name as per Aadhaar card, तो दोस्तों आधार कार्ड में जो भी कैंडिडेट का नाम है वो नाम आपको यहाँ पे लिख देना है। ध्यान रहे यहाँ पे एक भी अक्षर इधर उधर नहीं करनी है। अगर आप यहाँ पे करते हैं तो नेक्स्ट जैसे ही करेंगे और पेमेंट करेंगे तो वहाँ पे आपका पेमेंट तो कट जाएगा, लेकिन आपका टिकट जनरेट नहीं होगा pan card बनाने के लिए, ठीक है। तो दोस्तों ये सब छोटी छोटी बातें को आपको खास करके ध्यान रखते हुए चलना है। चलिए हम ये सारा डाटा भर लेते हैं, इसके बाद नेक्स्ट स्टेप पे चलेंगे। अब दोस्तों यहाँ पे हमने सारा डाटा डाल लिया है। अब यहाँ से नॉर्मली हम नेक्स्ट स्टेप पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे कुछ इस प्रकार का इंटरफेस उभर के आएगा। अब यहाँ पे आप देख पा रहे हैं बोला जा रहा है डॉक्यूमेंट डिटेल्स यहाँ पे सिलेक्ट करें। तो यहाँ पे सबसे पहले पूछा जा रहा है which of this document are you submitting as an identity proof, यानी कि दोस्तों यहाँ पे आइडेंटिटी प्रूफ के लिए आपको क्या चीज़ अपलोड करनी है यहाँ पे। तो हम नॉर्मली यहाँ से आधार कार्ड सिलेक्ट कर लेंगे क्योंकि कैंडिडेट के पास यहाँ पे आधार कार्ड अवेलेबल है, तो आधार कार्ड सिलेक्ट करनी है। और यहाँ पे दोस्तों आप खास तौर पे ध्यान रखें कि ज़्यादातर आप आधार ही यूज करें तो बेहतर रहेगा, ठीक है। इसके बाद यहाँ से एड्रेस प्रूफ वाले सेक्शन में यहाँ पे हम यहाँ पे भी क्या करेंगे, आधार सिलेक्ट करेंगे और साथ ही डेट ऑफ बर्थ जो प्रूफ दे रहा है वो भी हम यहाँ से आधार कार्ड सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद स्क्रॉल करेंगे और यहाँ से मेक पेमेंट पे क्लिक करके हमें पेमेंट करनी होगी। तो चलिए अब हम पेमेंट करते हैं। इसके बाद दोस्तों पेमेंट गेटवे का कुछ इस प्रकार से इंटरफेस खुलेगा। यहाँ पे दोस्तों सबसे पहले आपको पासवर्ड डाल लेना है, जो भी आपका सीएससी का पासवर्ड होगा वो पासवर्ड आपको यहाँ पे डाल लेना है। तो चलिए हम पासवर्ड डालते हैं, इसके बाद वैलिडेट पे क्लिक करते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे वॉलेट पिन पूछा जा रहा है, तो जो भी आपने वॉलेट पिन सेट किया होगा वो वॉलेट पिन आप यहाँ से डाल दें। तो चलिए हम वॉलेट पिन डाल देते हैं। इसके बाद दोस्तों पे पे आप नॉर्मली क्लिक कर देंगे। तो चलिए हम यहाँ पे क्लिक करते हैं। अब पेमेंट सक्सेस हो चुका है। अब यहाँ पे दोस्तों कुछ इस प्रकार का इंटरफेस खुलेगा। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं बोला जा रहा है Aadhaar matched using demographic details will be link with PAN. तो दोस्तों यहाँ पे आपका pan card से आधार कार्ड लिंक हो चुका है। तो यहाँ पे दोस्तों जो बोला जाता है बैंक में कि सबसे पहले आप pan card में आधार कार्ड लिंक करिए, तो दोस्तों यहाँ पे csc se pan card बनाने पर आपको pan card में आधार कार्ड लिंक भी नहीं करना पड़ेगा, ये ऑलरेडी लिंक हो जाएगा इसी समय जिस समय आपका ऑथेंटिकेशन होगा। चलिए अब हम यहाँ से ओके कर देते हैं। अब इसे हम स्क्रॉल करेंगे। अब दोस्तों यहाँ पे बोला जा रहा है एरिया वाले सेक्शन में सबसे पहले आप अपने एरिया का कोड डालें। तो दोस्तों अगर आपको अपने एरिया का कोड नहीं मालूम है तो क्या करेंगे, यहाँ से सर्च बार में आपको टाइप कर देना है, जो भी आपका जिला है वो जिला यहाँ से लिखेंगे। कुछ इस प्रकार से आपको लिख देना है जिले का नाम और साथ में यहाँ पे लिख देना है एरिया और लिखेंगे कोड, इसके बाद सर्च कर देंगे। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं आपके एरिया का जो भी एसटीडी कोड है वो कोड आपके सामने उभर के आ जाएगा। तो ये कोड आपको यहाँ पे डालना पड़ेगा, ठीक है। तो चलिए हम एरिया कोड डाल लेते हैं। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे बोला जा रहा है मोबाइल नंबर डालने को, तो यहाँ पे आप अपने pan card में जो भी मोबाइल नंबर लिंक करना चाहते हैं वो नंबर आप यहाँ पे डाल दें। इसके बाद यहाँ पे आपको एक ईमेल आईडी डाल देना है इस सेक्शन में। यहाँ पे दोस्तों ईमेल आईडी डाल देने से क्या फ़ायदा होता है कि आपके ईमेल पे तीन दिन के अंदर ही pan card बना करके भेज दिया जाता है। तो प्लीज़ यहाँ पे आपसे रिक्वेस्ट है कि कोई ना कोई एक ईमेल आईडी डाल दे, चाहे कस्टमर के पास ईमेल आईडी हो या ना हो, आप अपने शॉप के नाम से एक ईमेल आईडी बना करके नॉर्मली आप यहाँ पे डाल सकते हैं, इसमें कहीं से कोई आपत्ति नहीं आने वाली है, ठीक है। इसके बाद स्क्रॉल करेंगे। अब दोस्तों यहाँ पे पेरेंट डिटेल्स वाले सेक्शन में यहाँ पे आप देख पा रहे हैं बोला जा रहा है if yes please fill in mother name in the appropriate space provide below. तो दोस्तों यहाँ पे बोला जा रहा है अगर आप अपने pan card पे माता का नाम चाहते हैं उभर के आए तो नॉर्मली आप यहाँ से यस करें, अन्यथा नो पे क्लिक करें। तो नॉर्मली हम नो पे क्लिक करेंगे क्योंकि हमें माता का नाम नहीं पिता का नाम चाहिए। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे फादर नेम वाले सेक्शन में सबसे पहले पिता का लास्ट नाम लिखेंगे, इसके बाद फर्स्ट नेम लिखना है, इसके बाद मिडिल नेम लिखना है, ठीक है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको कुछ भी नहीं करना है। मदर नेम वाले सेक्शन को आप खाली भी छोड़ सकते हैं, इसे भरना जरूरी नहीं है। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं ये ऑप्शनल है। इसके बाद दोस्तों नेक्स्ट स्टेप पे क्लिक कर देना है। तो चलिए हम सबसे पहले ये डाटा को भर लेते हैं, इसके बाद नेक्स्ट स्टेप करेंगे। तो दोस्तों यहाँ पे हमने सारा डाटा डाल लिया है। अब यहाँ से नॉर्मली नेक्स्ट स्टेप पे क्लिक करेंगे। इसके बाद दोस्तों स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं आपसे पूछा जा रहा है एड्रेस डिटेल्स। तो यहाँ पे आपको अपना पता डालना है कि आपका स्थानीय निवास क्या है। तो चलिए हम यहाँ पे फटाफट सारा डिटेल्स डाल लेते हैं। यहाँ पे आपको अपना वार्ड नंबर लिख देना है अगर आप ग्राम पंचायत से बिलोंग करते हैं। फिर इसके बाद यहाँ पे नेम ऑफ बिल्डिंग या फिर विलेज वाले सेक्शन में यहाँ पे आपको अपने गाँव का नाम लिखना है। इसके बाद स्ट्रीट या फिर पोस्ट ऑफिस का नाम यहाँ पे लिख देंगे। इसके बाद यहाँ पे तालुका या सब डिवीज़न यानी कि आपका अपना ब्लॉक जो भी होगा वो ब्लॉक आप यहाँ पे, इसके बाद आप अपने ज़िले का नाम यहाँ से सेलेक्ट करेंगे और साथ ही यहाँ पे पिन कोड डाल देंगे, ठीक है। इसके बाद स्क्रॉल कर लेते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे बोला जा रहा है सोर्स ऑफ इनकम यानी कि आपके इनकम का स्रोत क्या है। तो यहाँ पे आप नॉर्मली अगर आप सैलरी हैं यानी कि आप कोई जॉब कर रहे हैं तो यहाँ पे सैलरी सेलेक्ट करेंगे, या फिर बहुत सारे यहाँ पे ऑप्शन दिए गए हैं। नॉर्मली लोग ज़्यादातर क्या करते हैं, नो इनकम पे ही बनाते हैं। तो चलिए हम भी यहाँ पे नो इनकम पे सिलेक्ट करते हैं। इसके बाद ओके कर देंगे और फिर आपको यहाँ से नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। तो चलिए हम सारा डिटेल्स डाल लेते हैं। इसके बाद नेक्स्ट स्टेप क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे हमने सारा डिटेल्स डाल लिया है। अब यहाँ से नेक्स्ट स्टेप पे क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ से ओके कर देंगे। अब दोस्तों यहाँ पे आपका एरिया कोड ऑटोमेटिक ले लिया है, यहाँ पे आपको कुछ भी करने की आवश्यकता नहीं है। इसके बाद स्क्रॉल करेंगे और यहाँ से आपको डायरेक्ट सिलेक्ट कैपेसिटी में आपको हिमसेल्फ और हर सेल्फ पे क्लिक कर देना है। और यहाँ पे देख पा रहे हैं रिप्रेजेंटेटिव असेसेस, इसका मतलब है कि दोस्तों अगर आप माइनर pan card बना रहे हैं फिर आपको रिप्रेजेंटेटिव सेलेक्ट करना है। चूँकि दोस्तों यहाँ पे 18 साल से ऊपर के लोगों का हम pan card बना रहे हैं तो क्या करेंगे, हिमसेल्फ पे क्लिक करेंगे। इसके बाद वेरिफिकेशन प्लेस में आपके निकट का जो भी सिटी होगा वो सिटी का नाम यहाँ पे डाल के और नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। इसके बाद कुछ इस प्रकार का इंटरफेस खुलेगा। यहाँ पे आप नॉर्मली स्क्रॉल करिए और यहाँ से सबमिट पे क्लिक कर दीजिए। अब दोस्तों यहाँ पे सबमिट हो रहा है, यहाँ पे आपको कोई भी बटन नहीं दबाना है, ये ऑटोमेटिक रिडायरेक्ट होकर के आपका फॉर्म सबमिट करेगा और साथ में यहाँ पे आपका रिसीविंग उभर के आएगा। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख पा रहे हैं pan card आपका सबमिट हो चुका है एप्लीकेशन फॉर्म, और साथ में आपको पैन एप्लीकेशन का एक्नॉलेजमेंट यहाँ पे रिसिप्ट दिया जा रहा है। इसे आपको प्रिंट करके और ग्राहक को दे देना है। इसके बाद स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं डाउनलोड पीडीएफ फॉर्म दिया गया है, इसे आपको डाउनलोड कर लेना है। तो चलिए हम इस पर क्लिक करते हैं। अब दोस्तों इसे आपको जहाँ भी रखना है इस फाइल को रख लें। अब यहाँ पे आपका फाइल डाउनलोड होना शुरू हो चुका है, जो कि आपका एप्लीकेशन फॉर्म है। ये फॉर्म दोस्तों आपका दो पेज का होता है। जैसे ही ये डाउनलोड हो जाता है मैं आपको ओपन करके दिखाता हूँ। साथ ही दोस्तों इस रिसीविंग को हम क्या करते हैं, यहाँ से सबसे पहले प्रिंट कर लेते हैं और ग्राहक को देना पड़ेगा ये, तो सबसे पहले प्रिंट तो कर ही लेना चाहिए। तो यहाँ पे दोस्तों आप देख पा रहे हैं आपका एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड होकर के कुछ इस प्रकार से प्रीव्यू नजर आएगा। अब दोस्तों यहाँ पे कैंडिडेट यानी कि जो भी एप्लीकेंट है उनका फोटो यहाँ पे पासपोर्ट साइज लगा लेनी है, दोनों साइड आप लगाएंगे। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे जो फर्स्ट फोटो पे आपको क्या करना है, जब आप फोटो चिपका लेंगे इस फॉर्म पे, इसे प्रिंट करने के बाद तो फोटो के ऊपर क्रॉस साइन करवा लेना है हितग्राही से यानी कि ग्राहक से। इसके अलावा इस बॉक्स में आपको क्या करना है, ग्राहक का साइन करवाना है। ध्यान रहे इस फोटो पे आपको साइन नहीं करवाना है, यहाँ पे जो आप फोटो लगाएंगे, ठीक है। इसके बाद दोस्तों सबसे नीचे वाले पेज में चलेंगे तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं यहाँ पे दिया गया है कैंडिडेट सिग्नेचर करने के लिए ये बॉक्स। तो यहाँ पे आपको एप्लीकेंट का सिग्नेचर या फिर थंब जो भी लगाते हो वो लगवा लेना है, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे इसके साथ आधार कार्ड मर्ज करके यहाँ पे आपको अपलोड करना पड़ेगा। तो चलिए हम ये सारी चीज़ें कर लेते हैं, इसके बाद मैं आपको फिर से बताता हूँ। तो जैसा कि दोस्तों हमने यहाँ पे स्कैन कर लिया है सारा डॉक्यूमेंट। अब अपलोड करने के लिए यहाँ से फिर से आएंगे अप्लाई न्यू पैन वाले सर्विस में। इसके बाद यहाँ पे डॉक्यूमेंट वाले सेक्शन में आप देख पा रहे हैं अपलोड डॉक्यूमेंट दिख रहा है, नॉर्मली आपको इस पर क्लिक कर देना है। साथ ही यहाँ पे देख पा रहे हैं स्कैनिंग स्पेसिफिकेशन दिया गया है कि आपको कौन से डॉक्यूमेंट कितने एमबी में और कितना साइज में आपको यहाँ पे अपलोड करना है। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं pan card का जो एप्लीकेशन फॉर्म है इसे आपको 200 डीपीआई में स्कैन करना है और साथ ही यहाँ पे पीडीएफ फॉर्मेट में अपलोड करना है, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पे आप देख पा रहे हैं फोटो स्कैनिंग करना है 300 डीपीआई पे और साथ ही इसका जो साइज होगा 213 पिक्सल गुने 213 पिक्सल का और साथ ही 30 केबी से नीचे का ये फोटो होना चाहिए। इसके बाद सिग्नेचर स्कैन करके 600 डीपीआई का ब्लैक एंड व्हाइट होना चाहिए और साथ में 60 केबी से नीचे का होना चाहिए, ठीक है। तो चलिए हम अपलोड वाले सेक्शन पे क्लिक करते हैं। इसके बाद यहाँ से पैन फॉर्म वाले सेक्शन पे क्लिक करेंगे और यहाँ से पैन फॉर्म को अपलोड कर देना है। इसे मैं आपको ओपन करके दिखा देता हूँ किस प्रकार से आपको साइन मोहर करवाना है। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कुछ इस प्रकार से हितग्राही का साइन करवा लेना है और साथ में यहाँ पे आपको आधार कार्ड भी लगा देना है और आधार कार्ड पे भी आपको साइन करवा लेना है ग्राहक से कुछ इस प्रकार से। तो चलिए हम यहाँ पे अपलोड कर देते हैं। इसके बाद पिक्चर पे क्लिक करके यहाँ से पिक्चर को अपलोड कर देंगे इस प्रकार से। इसके बाद सिग्नेचर बोला जा रहा है तो इस पर क्लिक करके आपको सिग्नेचर अपलोड कर देनी है। इसके बाद अपलोड पे क्लिक कर देंगे। तो यहाँ पे दोस्तों आप देख पा रहे हैं बोला जा रहा है document uploaded for application number इतना इतना, यहाँ से आपको ओके कर देना है। अब यहाँ पे आप देख पा रहे हैं no cases are pending for document uploading. तो यहाँ पे दोस्तों आपका फाइनल सबमिट हो चुका है पैन फॉर्म। अब आपको यहाँ पे कुछ भी करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। अब आपका ईमेल पे तीन दिन के अंदर बना के भेजा जाएगा pan card और साथ ही आपके घर पे दस से ग्यारह दिन में pan card भेज दी जाती है।